मैडम, भारत बदल रहा है, भारत ने अपनी ताकत का एहसास दुनिया के मंच पर करा दिया। आप, मुझे लगता है आज का सबसे बड़ा संदेश यही, आप इससे सहमत हैं कि नहीं, भारत शांति के पक्ष में रहता है तब तक जब तक कि आप भारत के स्वाभिमान पर हमला ना करें।
बेशक मैं
स्वाभिमान पर हमला करेंगे तो परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहिए। जी।
बेशक ये आज का बहुत ही ऐतिहासिक दिन है और मैं इंडियन एयरफोर्स को एक शौर्यपूर्ण सलाम करती हूँ यहाँ से। और ये जो आज की सुबह वाकई बहुत सुहानी लगी और बहुत दिनों के बाद एक, एक बहुत दिनों से एक उदासीनता थी जब से कि वहाँ पे हमले हुए थे और लगातार टीवी स्क्रीन पे फ्लैश किए जा रहे थे। पहले शहीदों के जो जिस हालत में मिले शहीदों के जिस्म और उसके बाद उनकी घर वालों और परिजनों की जो हालत थी, तो देश वाकई चाह रहा था कि पाकिस्तान को ये कहना सही नहीं होगा कि पाकिस्तान को उसकी जबान में जवाब मिले, पाकिस्तान को हिंदुस्तान की जवाब में सवाल, जबान में सवाल वो मिले जवाब, तो वही हमने किया है।
जी जी
और वहां जाकर सीमा लांग कर उनको हमने बता दिया कि ये सिर्फ शुरुआत है और वो जितना हम हमेशा डिफेंसिव रहे हैं, हमने कभी पहले प्रहार नहीं किया और जहां तक हो सका हमने कोशिश करी है कि अमन बना रहे। लेकिन जब हमारे स्वाभिमान की बात आती है, जब हमारे जवानों की बात आती है, जब देश के हित की बात आती है, तो अब भारत की सैन्य जो शक्ति है वो पीछे नहीं रहेगी, हमारी सेना पीछे नहीं रहेगी।
जी ठीक बात जी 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 जी
ये दिखाकर एक कमाल का जो है वो इन्होंने जवाब दिया है, ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि दुनिया को भी।
जी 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 ठीक है जी ठीक है। सदफ जफर, मैं आपसे एक सवाल और पूछूंगा, उससे पहले एक शेर मेरे जहन में आ रहा है जो पाकिस्तान के लिए बड़ा मौजू है। इब्तिदाए इश्क है, इब्तिदाए इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। मैडम, 1971 में भारत ने एक लड़ाई जीती बड़ी, जी एक बड़ी लड़ाई भारत ने जीती 1971 में।
बिल्कुल अमिताभ,
भारत ने उसका श्रेय दोनों को दिया, राजनीतिक दलों ने भी, सेना को भी सैल्यूट किया और इंदिरा गांधी को भी सैल्यूट किया। इतिहास ने सेना को भी सम्मानित किया और श्रीमती गांधी को भी सम्मानित किया। आज के इस ऑपरेशन में मैं कांग्रेस की प्रतिक्रिया बड़ी बचते बचते देख रहा हूं, बचते बचाते। वो यहां तक तो ठीक है, सेना को, भारतीय वायुसेना को सैल्यूट, लेकिन वो सरकार ने निर्णय लिया, सरकार का निर्देश, सरकार की रणनीति, सरकार की जिम्मेदारी, उस पक्ष पर कांग्रेस अपने को क्यों विड्रॉ करना चाहती है? इकहत्तर में तो ऐसा नहीं हुआ था। पार्लियामेंट के अंदर तारीफ़ हुई थी श्रीमती गांधी की, उनके विरोधियों के द्वारा।
जी। देखिए अमिताभ, हमने पहले दिन से जब से पुलवामा का हमला हुआ है, अमिताभ आपको मेरी आवाज आ रही है?
जी। हाँ बिल्कुल आ रहे बोलिए।
आई थिंक आवाज गई। जी तो जी तो जब पुलवामा का हमला हुआ था, हमने उसी दिन श्री राहुल गांधी और श्रीमती प्रियंका गांधी वाड्रा ने ये कहा था कि हम पूर्णतः सरकार और सैन्य बल के साथ हैं और वो जो भी डिसीजन लेंगे हम उसके साथ बिल्कुल खड़े रहेंगे और उसका सम्मान करेंगे।
सदा मैंने ये, सदा मैंने ये पूछे नहीं, ये सब मैं पढ़ चुका, देख चुका।
और आज भी हमारा जो स्टैंड है अमिताभ, वो वही है।
एक मिनट।